Hello guys, welcome to exam favourite. Exam favourite में आपका स्वागत है। तो आज हम अटेम्प्ट करने वाले हैं पटवारी के ओल्ड क्वेश्चन पेपर के ट्वेंटी क्वेश्चन जो 11 दिसंबर 2017 की सेकेंड शिफ्ट के हैं और जिसका टॉपिक है जनरल हिंदी। तो आइए देखते हैं हमारे क्लास के क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन आंसर से पहले गाइस, EXAM FAVOURITE हमारा चैनल है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान द्वारा भाषाओं को मान्यता प्रदान की गई है। तो इसका राइट आंसर है, सॉरी इसके ऑप्शंस देख लेते हैं। इसके ऑप्शन है twenty four, eighteen, twenty three, twenty five. तो इसका राइट आंसर है option number second eighteen. Next question, जब दो समान व्यंजन आपस में मिलते हैं तो उन्हें क्या कहते हैं? इसके ऑप्शन है संयुक्ताक्षर, द्वित्व व्यंजन, व्यंजन, संयुक्त व्यंजन। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड द्वित्व व्यंजन। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो पदों के बीच में उचित विराम देना कहलाता है। तो इसके ऑप्शन है अनुतान, संगम, बलाघात, विराम। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सेकंड संगम। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षा मनुष्य को ऊपर उठाती है, इस वाक्य में उचित निपात को रिक्त स्थान में भरिए। तो इसका ऑप्शंस देख लेते हैं, मात्र, सहारा, तो, का। तो इसका राइट आंसर हो जाता है मात्रा। शिक्षा मात्रा मनुष्य को ऊपर उठाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि अ या आ के आगे ई या ई आए तो दोनों के मिलने से बनता है। तो इसके ऑप्शन है ए, ए, उ, उ। तो इसका राइट आंसर हो जाता है option number second A. Next question, बिजली का पर्यायवाची निम्न में से कौन सा है? इसके ऑप्शन है प्रकंपन, आशुंग, सफरी, चंचला। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर्थ चंचला। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीता हुआ के लिए एक शब्द निम्न में से कौन सा है? इसके ऑप्शन है अतीत, अतीक, अजीज, अमित। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट अतीत।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पावन का संधि विच्छेद निम्न में से कौन सा है? इसके ऑप्शन है प अन, पो अन, पाव अन या पाव आन। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, प अन। नेक्स्ट क्वेश्चन, चोर का विलोम शब्द निम्न में से कौन सा है? इसके ऑप्शंस है साधु, अचोर, साधु, आचोर। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर थर्ड, साधु। नेक्स्ट क्वेश्चन, अध उपसर्ग से बना शब्द निम्न में से कौन सा है? तो इसके ऑप्शंस है अर्ध, अधजला, अर्धांगनी, अर्घ। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड, अधजला। नेक्स्ट क्वेश्चन, रुपया पैसा शब्द में निम्न में से कौन सा समास है? तो इसके ऑप्शंस है द्वंद्व समास, बहुव्रीहि समास, द्विगु समास, कर्मधारय समास। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, द्वंद्व समास। नेक्स्ट क्वेश्चन, मक्खियां मारना मुहावरे का अर्थ निम्न में से कौन सा है? ऑप्शन देख लेते हैं, बेकार बैठे रहना, मालदार, पैसे का गुलाम या कामकाजी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, बेकार बैठे रहना। नेक्स्ट क्वेश्चन, भगानी का शुद्ध रूप निम्न में से कौन सा है? तो इसके ऑप्शंस है भगिनी, भागिन, भागिन, भगिन या भगिनी। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर फोर्थ, भगिनी। नेक्स्ट क्वेश्चन, चढ़ चेतक पर तलवार उठा करता था, भूतल पानी को राणा प्रताप सर काट काट कर करता था सफल जवानी को। इन पंक्तियों में निम्न में से कौन सा रस है? तो इसके ऑप्शंस है भक्ति रस, वीर रस, हास्य रस, श्रृंगार रस। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सेकंड, वीर रस। नेक्स्ट क्वेश्चन, सागर सा गंभीर हृदय हो, गिरी सा ऊंचा जिसका मन, में कौन सा अलंकार है? सही विकल्प चुने। तो इसके इसके ऑप्शंस है संदेह अलंकार, श्लेष अलंकार, उपमा अलंकार, यमक अलंकार। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर थर्ड, उपमा अलंकार। नेक्स्ट क्वेश्चन, Please subscribe this channel exam favourite. तो हमारा क्वेश्चन है, उपयुक्त विलोम विलोम शब्द चुनिए। अग्र, तो इसके ऑप्शन है अनुज, बहुज्ञ, अवज्ञा, विनीत। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, अनुज। ये अग्रज का विलोम शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? तो इसके ऑप्शंस है ऐतिहासिक, ऐतिहासिक, ऐतिहासिक या ऐतिहासिक। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सेकंड, ऐतिहासिक। नेक्स्ट क्वेश्चन, मालवा क्षेत्र में बोली जाने वाली भाषा निम्न में से कौन सी है? इसके ऑप्शंस है मालवी, निमाड़ी, बघेली या बुंदेली। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर फर्स्ट, मालवी। ये मालवा क्षेत्र में बोले जाने वाली भाषा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनेकार्थी शब्दों का सही जोड़ा है। इसके ऑप्शंस है सूर्य चंद्रमा, तरणी तरणी, आकाश अंबर, प्रमाण प्रमाण। तो इसके राइट इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर थर्ड, आकाश अंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये आज की हमारी क्लास का लास्ट क्वेश्चन है। ऐसे ही क्वेश्चन आंसर देखने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब दिस चैनल. हमारे चैनल का नाम है EXAM FAVOURITE। तो आइए देखते हैं हमारी इस क्लास का लास्ट क्वेश्चन। पाप पुण्य निम्न में से किस समास का उदाहरण है? तो इसके ऑप्शंस है द्विगु समास, कर्मधारय समास, द्वंद्व समास, तत्पुरुष समास। तो इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर थर्ड, द्वंद्व समास। सो गाइज, मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.